दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके दो अलग-अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर Diploma और बी बी टेक वाले एलिजिबल रहेंगे। आपकी डायरेक्ट भर्ती है, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। फ्रेशर्स के साथ साथ में यहाँ पर एक्सपीरियंस वाले भी एलिजिबल रहेंगे। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है Indian Institute of Technology Ropar की तरफ से। नोटिस आपका यहाँ पर 12 दिसंबर को जारी किया गया है और ये रहा आपका एडवर्टीजमेंट नंबर। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी निकाली गई है Sardar Vallabh Bhai National Institute of Technology Surat, department of civil engineering की तरफ से। यहाँ पर इंडियन मेट्रो रेल में आपकी पोस्टिंग रहने वाली है। इस पोस्ट के लिए यहाँ पर आप लोगों के लिए डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है। सबसे पहला नोटिस आपका रहने वाला है आईआईटी रोपड़ की तरफ से। ये नोटिस आपका 12 दिसंबर को जारी किया गया है। आपको बताया है एडवर्टीजमेंट में, the institute invite the online application from the citizen for the following post purely contract basis. यानी यहाँ पर आपको बताया है यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया से एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं, लेकिन पोस्टें यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं हम आपके नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो यहाँ पर आपकी नेम ऑफ पोस्ट रहने वाली है प्रोजेक्ट इंटर्न इंजीनियर के लिए। बात कर लेते हैं आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ तक मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बारे में। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपको बताया है bachelor's degree in engineering, electrical, civil, mechanical engineering from a recognise university institute with at least 55% mark in the qualifying degree. यानी अगर आपने बी बी टेक किया है इलेक्ट्रिकल, सिविल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग से और बी बी टेक में आपके मिनिमम 55% मार्क हैं, आप फ्रेशर हैं, इस पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नीचे यहाँ पर आपको और में करके दिया है Diploma in engineering, electrical, civil, mechanical engineering from a recognized university institute after 10+2 with at least 55% mark in the qualifying degree with 2 year of relevant experience। यानी यहाँ पर आपको बताया है अगर आपने Diploma किया है इलेक्ट्रिकल, सिविल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, वो भी 10+2 के बाद, और आपके Diploma में मिनिमम 55% मार्क हैं और इसी के साथ आपके पास मिनिमम 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस है किसी भी प्राइवेट या फिर रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन में, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो यहाँ पर आपकी मैक्सिमम एज लिमिट बत्तीस साल रखी गई है और पोस्ट यहाँ पर आपकी बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगी। तो इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी एक साल की है, बाकी आपकी परफॉर्मेंस के हिसाब से इसे आगे एक्सटेंड किया जाएगा। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है या फिर Diploma किया है सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग से, बी बी टेक वाले तो फ्रेशर्स यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। Diploma में यहाँ पर आपसे दो साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा है। अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। बात कर लेते हैं आपके जनरल इंस्ट्रक्शंस के बारे में। यहाँ पर आपको बताया है कि आपको फॉर्म अप्लाई करने से पहले जो भी यहाँ पर आपसे मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी गई है, एज है, जो भी एलिजिबिलिटी है, आपका एक्सपीरियंस है, वो सारा आपके पास फुल फिलअप हो तो ही आप यहाँ पर अप्लाई करिए। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो ये रही इनकी ऑफिशियल साइट, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको करना क्या है, आपको इस लिंक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप पहुंच जाएंगे इनके ऑफिशियल नोटिस पर और वहीं से आप अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में। तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं बारह दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी बाईस दिसंबर रहने वाली है। शाम के पाँच बजे से पहले पहले आप लोग ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका जहाँ तक डायरेक्ट इंटरव्यू के आधार पर ही रहेगा। आगे आपको बताया है the candidate must be a citizen of India, यानी यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और वर्क लोकेशन यहाँ पर आपकी आईआईटी रोपड़ रहने वाली है। और जब आप अपना फॉर्म ऑनलाइन करेंगे तो वहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटोग्राफ, सिग्नेचर, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के जो भी सर्टिफिकेट हैं, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर अपलोड करनी होंगी। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर Diploma किया है इन ब्रांचों से, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी निकाली गई है Sardar Vallabh Bhai national institute of technology की तरफ से। यहाँ पर आप लोगों के लिए डायरेक्ट वॉक इन इंटरव्यू रखा गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके नेम ऑफ पोस्ट के बारे में। तो पोस्ट यहाँ पर आपकी प्रोजेक्ट असिस्टेंट की रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। अगर आपने बी बी टेक किया है सिविल इंजीनियरिंग से और इसी के साथ आपने एम ई एम टेक किया है ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग, प्लानिंग इंजीनियरिंग या फिर हाईवे इंजीनियरिंग से, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। इस पोस्ट के लिए यहाँ पर आपसे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाली है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक किया है सिविल इंजीनियरिंग से और इसी के साथ आपने एम ई एम टेक किया है ट्रांसपोर्टेशन प्लानिंग या फिर हाईवे इंजीनियरिंग से, आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं तो आप ये वॉक इन इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं।
आगे आपको बताया है interested candidate are requested to remain present at their own cost with application on plain paper with two passport size photograph, CV, original certificate of educational qualification and experience, certificate for proof of DOB, identify proof and one set of photocopy self-attested of the document of 16 December between 10 AM to 11 AM in the seminar room of Advanced Research Center building at SVNIT campus. इसके लिए आपको यहाँ पर बताया गया है कि इंटरव्यू अटेंड करने के लिए यहाँ पर आपको कोई भी टी ए डी ए प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। आपको एक प्लेन पेपर लेना है, उस पर आपको अपनी सारी जानकारी लिखनी है, जैसे आपका नाम, पिता का नाम, आपको डी ओ बी, आपका परमानेंट एड्रेस, मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी है। आपको अपना अपडेटेड सीवी लेना है, सीवी के साथ में आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको लेने हैं। आपको अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लेना है, आपको अपना डीओबी प्रूफ के लिए आधार कार्ड या पैन कार्ड लेना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर 16 दिसंबर को सुबह 10 बजे से लेकर 11 बजे के बीच में। यही आपका रिपोर्टिंग टाइम है। आगे आपको यहाँ पर बताया है आपको रिपोर्ट वगैरह लिखनी आनी चाहिए। इसी के साथ जो भी आपके सिविल इंजीनियरिंग के सॉफ्टवेयर होते हैं उनके बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। बताया है एबिलिटी होनी चाहिए, सैंपल कोई कंडक्ट करने हैं, डाटा एनालिसिस करना है, किसी भी वर्क का रिप्रेजेंटेशन देना है और इसी के साथ जो भी बेसिक जानकारी होती है मेट्रो ऑपरेशन के बारे में, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए और साइट पर जो भी काम होगा उसे हैंडल करना आना चाहिए। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे Diploma या फिर बी बी टेक किया है इन ब्रांचों से, अगर आप इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड होते हैं और उसके साथ में एलिजिबल भी होते हैं तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें।